हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल और आज का हमारा वीडियो वोल्ट मीटर इंस्टॉलेशन पे होने वाला है क्योंकि आज हम इंस्टॉल करेंगे वोल्ट मीटर को हीरो प्लेजर स्कूटी में तो दोस्तों आप लोगों को याद होगा मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने यह वाला डिजिटल स्पीडो मेंटर को हीरो प्लेजर में इंस्टॉल किया था जिसमें स्पीड के साथ साथ फ्यूल में ट्रिनमेंटर ओर मल्टि मेंटर डिस्पलेए भी था, तो िन्स्टॉलेशन तो पूरी तरह से काम्याब रहा और अबितक शहीं चल पर मुझे इस meter के पूरे-पूरे setup में कुछ कमी लग रहा था, यह जो इसके बगल में fuel meter है, इसके जगह पे भी कुछ ऐसा install हो जाता, जो मेरे काम का हो, और दिखने में भी attractive लगे, क्योंकि digital fuel meter यूज करने पे ये वैसे भी useless था, तो मैं कुछ ऐसा देख रहा था, जो इस meter क साथ match कर जाए, और मेरे काम का भी हो, तो काफी search करने के बाद मुझे ये volt meter मिला है, ये round shape में है और इसका color भी black है, जो कि इसके बगल वाले meter के साथ काफी match करेगा, ये digital volt meter जिसमें battery voltage reading के साथ साथ battery level का भी indicator दिया गया है, इसको आप किसी भी 12 volt vehicle में यूज कर सकते हैं, त तो आप installation पे आते हैं, पहले तो आपको ये speedometer का पूरा setup scooter से निकालना है, और इसको निकालना मैंने digital speedometer installation वाले वीडियो में मैंने आपको बताया है, अगर आपको इसको निकालना नहीं आता है, तो आप मेरी उस वीडियो को देख सकते हैं, उस वीडियो का link मैं आपको description मे दे दूँगा तो अब इस कवर को इस तरह से ओपन करना है फिर फ्यूल मिटर के ऊपर और नीचे वाले स्क्रू को निकालना है अब जैसे डिजिटल स्पीडो मिटर में इसको राउंड कट किया था वैसे ही सॉल्डरिंग आयरन की मदस से इसमें होल करेंगे अगर आपके पस महगा वाला सॉल्डरिंग आयरन है तो आप उसको यूज मत करना क्योंकि इसका पैनल और पीछे वाला हिस्सा काफी हार्ड प्लास्टिक का है और जगा भी काफी छोटा है तो इससे ही करना आसान होगा होल करने के बाद इस साइड को सेंड पेपर से रब करके सरफेस को स्मूथ बनाएंगे अब इस बोल्ड मीटर को इसमें स्टॉल करेंगे फिर इसके पीछे साइड भी होल करना है ताकि इसका कनेक्शन हम बाहर की तरब कर सके तो इस तरह से वोल्ड मीटर इसमें इस्टॉल हो गया है अब इसके कवर को इसमें वापस इस्टॉल कर लेंगे फिर इस पूरे स्पीडो मीटर को स्कूटी में इस्टॉल करेंगे तो अब कनेक्शन पर आते हैं तो वोल्ड मीटर में दो पिन दिया गया है एक पॉजिटिव पिन है और दूसरा नेगेटिव पिन तो पहले इस दोनों पिन में हम वायर कनेक्ट करेंगे करेंगे बीट करेंगे तो अब करेंगे ऑड़ करेंगे तो अयक्तिव पिन है मूद कर लुकुक्रों ऐसे नहीं टीन ते Big फिर निगेटिव पिन वाले वायर को निगेटिव वायर से कनेक्ट करेंगे और इस सॉकेट में आप देख सकते हैं यहां ग्रीन वायर है और इस स्कूटी में जितना भी ग्रीन वायर है वो सब निगेटिव है तो हम इसमें ही इसका कनेक्शन करेंगे क्योंकि यह वाला वाय इसके सबसे नजदीक है अब दूसरा पिन जो की positive है उसको ignition line से connect करना है यह black wire ignition wire है इसमें हम इस wire को connect करेंगे तो connection complete हो गया है अब हम check करेंगे तो आप देख सकते में battery voltage reading सो हो रहा है और यह ऊपर battery level indicate करता है यह तीन कलर में है red yellow और green green level battery के अच्छे condition को indicate करता है yellow color जो है वह average battery level condition को indicate करता है और जो red color का indicator है वह आपके battery level के poor condition को indicate करता है engine off condition में battery voltage 12.4 वोल्ट से 13 वोल्ट तक हो सकता है अगर circuit voltage 12.4 से नीचे जा रहा हो बिना कोई accessories on किये तो हमें अपने battery को charge करना चाहिए engine on condition में circuit voltage 13.5 वोल्ट से 14.5 वोल्ट होना चाहिए अगर voltage 14.5 वोल्ट से ज्यादा हो तो आपको battery charging system को check करना चाहिए तो इस तरह से मेरा speedometer project complete हुआ अब इसमें कुछ और नहीं लग सकता है तो दोस्तों ये mode आपको कैसा लगा मुझे comment section में ज़रूर बताएं और मेरे channel को subscribe करना ना भूलें तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उमीद करते मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो please like subscribe और share करना ना भूलें तो फिर मिलते हैं अगले अब ते एक नए वीडियो के साथ till then have a nice day and thanks for watching करना को झाल